तो बिटा आज हम करेंगे DOE से आई हुई वक्षीट नमर 19 क्लास 6 के लिए सब्जेक्ट मैस डेट हैस के 1 दिसेंबर तो बिटा वक्षीट स्टार्ट करने से पहले सेम है तो अब क्या करेंगे हम कर देंगे 3-2 upon 4 विच इस वन बाइ 4 ठीक है ऐसी किया इसी तरीके से 6-8-2-8 दोनों का क्या है डिनॉमिनेटर सेम है तो 6-2 क्या हुआ 4 हो गया अपान 8 अब यह कैंसे कैंसल हो रहा है उपर नीचे 4 से 4 वन जा 4 4 2 जा 8 तो उपर नीचे 1 बाइ 4 1s are 4 और 4 2s आ 8 ठीक है आगे है यह भी like fraction है तो देखो 2 by 7 minus 1 by 7 2 minus 1 upon 7 as it is ठीक है तो which is equal to 1 by 7 तो इस तरीके से यह 4 example दिये हुए है यह देख लेना बहुत एज़ी है आपको बहुत असानी से समझ में आ जाएंगे ठीक है आगे है अब हमें करना है subtraction of unlike fraction मेर आती है unlike fractions की ब उन्हें like बनाने के लिए उपर नीचे denominator में दूसरे वाले denominator से multiply करता है same वैसे ही करना है देखो अब जैसे की हमें दे रखा है 1 by 3 minus 1 by 5 ठीक है अब देखो यह unlike fraction है ठीक है तो क्या करेंगे जो यह वाले denominator है यानिकि दूसरा number का denominator का 5 तो उसे उपर नीचे 5 से multiply कर देंगे औ और 1 by 5 जो दूसरा number है दूसरा fraction है उसे इस वाले denominator से multiply कर देंगे ठीक है उपर नीचे 3 से बस यही करना है 5 1s of 5, 3 5s of 15, 3 1s of 3, 5 3s of 15 दोनों के denominator सेम हो गए अब इन दोनों को subtract कर देंगे यानिकि 5 minus 3, 2 आ जाएगा यह देखिए यह आ गया 5 minus 3, 2 upon 15 ओके इसी तरीके से 4 by 3 को पहले 4 से multiply कर देंगे उपर नीचे और 3 by 4 में 3 से multiply कर देंगे उपर नीचे ठीक है तो यह आ गया 16 by 12 minus 9 by 12 is equal to 7 by 12, ओके चलिए अब question कर लेते हैं, first question है find the difference of the following fraction, अब हमें क्या करना है, difference निकालना है, तो देखो बटा सबसे पहले है 7 upon 9 minus 5 upon 9, तो लोनों लाइक है, तो simple हो जाएगा यह तो 9, 7 minus 5 या जाएगा 2 upon 9, 7 में से 5 गया 2, इसे तरीके से यह हो गया 17, या गया 14 minus 3, 14 minus 3 कितना होता है पिटा, 11 by 17, तो यह हमारा A part है और यह हमारा B part है, तो यह हमने दोनों solve कर लिए, आगे है, find the difference of the following unlike fraction, अब यह क्या है, unlike fraction, तो इनको करते हैं हम 1 by 1, पहला है 6 by 11 minus 1 by 6, इसको हम यहा लिख लेते हैं, 6 by 11 minus 1 by 6, तो हम क्या करते हैं पहले, 6 by 11 को यह वाले denominator से, इसको मैं erase कर दती हूँ, ठीक है, इस वाले denominator से हम क्या करेंगे, multiply कर देंगे, तो उपर नीचे 6 से multiply कर दिया, minus 1 by 6 है ठीक है, इस वाले denominator को हमें multiply कर देना उपर नीचे, हम इसको कर लेते हैं, चलो अब solve कर लेते हैं, 6, 6, 36, 11, 66, minus 11, 11, 6, 11, 66, अब इसमें से इसको एक बार लिख लिए, ठीक है, 11 में से, 36 में से 11 गया, कितना आता पिटा, 6 में से 1 गया, 5, 6, 3 में से 1 गया, 2, तो आंसर आ गय 5 upon 66, ठीक है, तो यह हमारा इसका आंसर हो गया, ठीक है, तो यह first part हो गया, अब भी part है, हमारा 7 by 9 minus 2 by 3, तो हम इसको यहां कर लेते हैं, 7 by 9 minus 2 by 3, 7 by 9 minus 2 by 3, तो हम क्या करेंगे, 7 by 9 into क्या करेंगे, उपर नीचे 3 से multiply, minus 2 by 3 को क्या करेंगे, उपर नीचे 9 से multiply, ठीक है, 7, 3 जा 21, 9, 3 जा 27, ठीक है, 9, 2 जा 18, 3, 9 जा 27, अब क्या करेंगे, 21, दोनों सेम हो गए, ठीक है, दोनों के denominator सेम हो गए, अब यह हो गया, दोनों का, 21 में से 18 माइनस किया, 3 by 27, आप देखो, 3 by 27, 23 से cancel हो रहा है, 3, 1 जा 3, 3, 9 से 27, तो answer आजाएगा, 1 by 9, तो यह हमारा हो गया, 1 upon 9, यह हमारा हो गया answer, ठीक है, तो यहाँ पर बिटा हमारा second part solve होता है, तो अगर आपको मेरे वक्षिट अच्छे लगते हैं, तो प्लीज मेरे वीडियो को like केजिए, मेरे चनल को subscribe केजिए, so stay tuned for more videos, till then, भा बाई